नीचे दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालें। यहाँ हमारे पास एक आकृति है और इस आकृति में ये जो गुलाबी भाग है, हमें इसका क्षेत्रफल निकालना है। अगर हम इस आकृति को देखें तो ये जो हमारे बिंदुओं से अंकित रेखाएँ हैं, ये दर्शाती हैं एक 10 बटा दस के वर्ग को। अगर हम इन सभी को जोड़ देंगे तो हमें एक वर्ग मिल जाएगा जिसकी एक भुजा का मान 10 इकाई होगा। और इसके अलावा इस वर्ग के सभी कोनों पर एक एक चौथाई वृत्त रखा हुआ है। तो अगर हम इस वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लें और उस क्षेत्रफल में से इन चारों एक चौथाई वृत्तों के क्षेत्रफल को घटा दें तो हमें इस गुलाबी वाले भाग का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाएगा। तो चलिए करते हैं ऐसा और देखते हैं कि हमें क्या मिलेगा। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल कितना होगा। इस वर्ग का क्षेत्रफल हो जाएगा 10 गुणे 10 इकाई के, अर्थात ये बराबर होगा 100 वर्ग इकाई के। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ इसे। और इसी प्रकार से अगर हम इन एक चौथाई वृत्तों को देखें, यहाँ पर ये एक वृत्त होगा, यहाँ पर ये दूसरा वृत्त होगा, ये तीसरा वृत्त और ये चौथा वृत्त, और इन सभी वृत्तों की त्रिज्या बराबर है तीन के। तो हम कह सकते हैं कि इनका क्षेत्रफल, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि क्षेत्रफल इन वृत्तों का बराबर होगा एक बटा चार गुणे पाई गुणे इनकी त्रिज्या के वर्ग के, और इनकी त्रिज्या है तीन के बराबर, तो तीन का वर्ग यहाँ पे हम लिख देंगे। और क्योंकि यहाँ पर हमारे पास चार एक चौथाई वृत्त हैं, हम इसका गुणन कर देंगे चार से। या फिर इसको हम दूसरी तरीके से कह सकते थे कि अगर हम इन चारों एक चौथाई वृत्तों को जोड़ देते तो हमें एक पूर्ण वृत्त प्राप्त हो जाता। तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि इन वृत्तों का क्षेत्रफल बराबर होगा, तीन का वर्ग होता है नौ के बराबर, यानी कि इनका क्षेत्रफल होगा नौ पाई वर्ग इकाई के। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ये जो छायांकित भाग है इसका क्षेत्रफल बराबर होगा, ये बराबर होगा हमारे वर्ग के क्षेत्रफल में से अगर हम इस वृत्त के क्षेत्रफल को घटा दे तो, तो ये दे देगा हमें इस गुलाबी वाले भाग का क्षेत्रफल, और ये बराबर होगा सौ ऋण नौ पाई वर्ग इकाई के बराबर।